Hello friends, welcome back to my channel Madhu Kitchen Recipes में आपका welcome है। आज मैं लेकर आई हूँ मसाला anda curry, आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए देख लेते हैं इसे बनाना कैसे है। इसके लिए मैंने लिए हैं पाँच अंडे और इन्हें अब मैं बॉईल करने के लिए गैस पर रख दूँगी। और अब मैं इसका करूँगी मसाला तैयार। तो मसाला कर, तैयार करने के लिए मैंने लिया हरी मिर्ची, तीन से चार इंच का अदरक है, दस से बारह लहसुन की कलियाँ हैं, एक बड़ा सा प्याज है और एक बड़ा सा टमाटर लिया है। मैंने इसे ऐसे ही रफली चॉप कर लिया, इसे पीसा नहीं है, आ, इसका पेस्ट नहीं बनाया है। देखिए गैस पे मैंने रख दिया अंडा बॉईल होने के लिए। और अब एक छोटी सी कढ़ाई लेंगे, उसमें मैं डालूंगी दो से चार चम्मच सरसों का तेल। आप कोई सा भी तेल डाल सकते हैं जो भी आपका फेवरेट हो। और जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा मैं इसमें डाल दूंगी जीरा। तो लगभग आधी चम्मच जीरा डाला है। जीरा को हमें तड़कने देना है, पकने देना है। जैसे ही हमारा जीरा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा वैसे ही हम इसमें अपने प्याज टमाटर डालना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले इसमें डालूंगी मैं लहसुन। लहसुन मैंने लिया है दस से बारह लहसुन की कलियां हैं। मैं आपको क्वांटिटी बताती रहूँगी। तीन से चार इंच का अदरक है, चार हरी मिर्ची है और एक बड़ा सा प्याज है। सबसे पहले हम टमाटर तो बाद में डालेंगे, सबसे पहले हम इन्हें अच्छा सा गोल्डन ब्राउन होने देंगे, प्याज और मिर्ची अदरक लहसुन को। जैसे ही हमारा हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब हम इसमें टमाटर डालेंगे। तो गोल्डन ब्राउन करते समय हमें गैस का फ्लेम जो है बिल्कुल स्लो रखना है, तेज़ नहीं रखना है। चलिए उधर अंडा भी चेक कर लेते हैं अपना। ये देखिए जैसे आपका अंडा बॉयल होने लगे ना, जैसा आपको लगे बस अब बॉयल होने वाला है ये, वैसे ही आप अपने गैस का फ्लेम स्लो कर दीजिए। उससे आपका अंडा कभी नहीं फटेगा, बहुत ही अच्छे से बॉयल होगा। और अब मैं इसमें डाल दूँगी अपने टमाटर, और टमाटर को भी हम इसमें पकने देंगे। हमें टमाटर प्याज को पकाना नहीं है सब्जी की तरह, हल्का हल्का सा बस हल्का हल्का सा गलाना है, रोस्ट करना है, इसकी सारी नमी निकल जाए। मैं आपको बताऊंगी आप करना क्या हमें इसके आगे। अब इसमें मैं नमक डालूंगी, आधी चम्मच नमक डाला है। नमक हमें स्टार्टिंग में ही ऐसे ही डाल लेना। आप इस तरीके से बना कर देखिए, यकीन मानिए आप उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे, आपको बहुत ही मज़ा आ जाएगा। इतनी टेस्टी रेसिपी आपके हाथ लग जाएगी। तो अब हम इसे ऐसे ही भून लेंगे, पका लेंगे अच्छे से, हल्का सा गला लेंगे। जैसे ही आपको लगेगा ना बस ये गलने वाला है, गल चुका है, तो हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम कर देंगे बंद और इसे ठंडा होने देंगे। ये देखिए अब इसे ठंडा कर लेंगे, गैस का फ्लेम बंद करके ठंडा होने के लिए इसे पाँच से दस मिनट छोड़ देंगे ऐसे ही। और जैसे ही ठंडा हो जाएगा इसका हम पेस्ट तैयार कर लेंगे। चलिए अब मैं जब तक इसका पेस्ट उधर तैयार करती हूँ, उधर मैं अपना अंडे भी चेक कर लेती हूँ। अंडे तो हमारे बॉयल हो चुके हैं और अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर दूँगी। देखिए हमारी जो चटनी थी, सॉरी पेस्ट था, पेस्ट भी तैयार हो गया। मिक्सी में पीस लिया मैंने, अंडे भी छील के रख लिए हैं। देखिए कितने अच्छे अंडे छिले हैं, कहीं से भी ख़राब टूटे फूटे कहीं से भी नहीं निकले हैं।
और अब हमें करना क्या है, एक नाइफ़ लेना है या आप फॉक ले लीजिए, फॉक वाला स्पून। तो नाइफ़ ले लिया, नाइफ़ से दो कट लगा लेना है हल्के हल्के से ऊपर ऊपर। इससे हमारे अंडे कभी हो जाता है ना, कभी गलती से फट जाते हैं, तो फटेंगे नहीं। अब हमें क्या करना है, अपने अंडे को फ्राई करना है, हल्का हल्का सा गोल्डन सा एक कोट दे देना है ऊपर। मैं आपको बताऊंगी कैसे, आप वीडियो को देखते रहें, वीडियो के साथ बने रहें। तो एक गैस पर मैंने रख दिया कढ़ाई, वही वाली सेम कढ़ाई जिसमें मैंने अभी मसाला तैयार किया था ना अपना, उसमें थोड़ा सा तेल डाल देंगे। और थोड़ा सा तेल डालने के बाद अपने डाल के अंडे इसे हम फ्राई करेंगे। बीच बीच में चेक भी करते रहना है ताकि हमारे अंडे जले नहीं। इस तरीके से चेक भी करते रहेंगे, बीच बीच में ढक ढक कर पकाते रहेंगे, क्योंकि जिसका ऑयल है बहुत ही स्प्लैश होता है। देखिए अब हम इसे ढकेंगे नहीं, अब हम इसे खोल कर ऐसे चारों तरफ से घुमा घुमा कर अंडों को सेकेंगे। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम टू हाई रखा है। ये देखिए इस तरीके से हमारे जो अंडे हैं सारे अच्छे से चारों तरफ से गोल्डन हो गए हैं। और अब मैं इसे एक बर्तन में निकाल लूँगी अंडों को। और सेम कढ़ाई में मैं, ये देखिए अंडे मैं आपको दिखा देती हूँ, सेम कढ़ाई में मैं डाल दूँगी और भी ऑयल। इसमें हम अपनी सब्जी तैयार करेंगे अंडे की। और भी ऑयल डाल दें लगभग तीन से चार चम्मच। और सारे जो हमारा हमारा जो पेस्ट था ना, टमाटर प्याज का पेस्ट था जो हमने बनाया था, वो इसमें डाल देंगे। ये देखिए लगभग एक कटोरी हमारा पेस्ट तैयार हुआ है। दो लोगों के लिए बहुत है ये सब्जी anda curry, तो मैं दो लोगों के हिसाब से बता रही हूँ, आप ज़्यादा कम कर सकते हैं। पेस्ट हमें पकाने के साथ साथ हम इसमें मसाला भी डाल देंगे, हैंड टू हैंड मसाला डालना है हमें। तो एक चम्मच है ये लाल मिर्ची का पाउडर, आधी चम्मच है हल्दी का पाउडर, आधी चम्मच है ये सॉरी एक चम्मच है ये धनिया का पाउडर और आधी चम्मच है ये काली मिर्ची का पाउडर। तो ये तीनों मसाले बिल्कुल भी स्किप नहीं करने। एक मसाला और डलेगा इसके अंदर, वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। वीडियो को आप देखते रहें पूरा। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और आ, मसाले को हमें जब तक पकाना है, ग्रेवी को जब तक पकाना है जब तक कि इसका ऑयल ना बाहर आ जाए, बिल्कुल स्लो करके पकाना है, तेज़ आंच में बिल्कुल भी नहीं पकाना है। और मैं इसे बीच बीच में ढक ढक कर पकाऊंगी, चेक भी करती रहूँगी। ये देखिए इस तरीके से। अब मैं इसे फिर से ढकूँगी, फिर से पकाऊंगी। मैंने तीन चार बार मैंने ऐसे ये प्रोसेस किया था, ढका पकाया ढका पकाया, खोला चेक किया। आपको भी इसी तरीके से करना है। और अब मैं इसमें डालूँगी, एक बार मैं चेक कर लेती हूँ। ये देखिए मुझे लग रहा है थोड़ा थोड़ा मसाला लगने लगा है ना, क्योंकि इसका जो मॉइस्चर था सारा निकल गया है। तो अब मैं इसमें क्या करूँगी, मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा पानी, ताकि हमारा जो मसाला है उसे और टाइम मिल जाए पकने के लिए। थोड़ा गीला हो जाएगा ना मसाला तो और टाइम मिल जाएगा। तो थोड़ा सा पानी डालेंगे, लगभग तीन से चार चम्मच, ज़्यादा नहीं डालना है पानी। और इसे हम और पका लेंगे, अच्छे से पकाएंगे बिल्कुल इस तरीके से ढककर पकाएंगे लगभग एक मिनट। देखिए एक मिनट के बाद देखेंगे ना हमारा मसाला अच्छे से पक गया है। मतलब आप अंडे की करी के लिए जितना उसकी करी, मतलब जितना उसका मसाला अच्छे से बनाएंगे ना, उतनी ही अच्छी आपकी anda curry बनेगी।
और अब मैं इसमें डाल दूँगी पानी। तो टोटल पानी मैंने इसमें डाला है एक गिलास, छोटा वाला गिलास होता है ना, तो छोटा वाला एक गिलास पानी डाला है मैंने इसके अंदर। anda curry हमारी थिक थिक बनेगी, अच्छी खासी बनेगी, ज़्यादा पानी वाला अच्छा नहीं लगता anda curry, तो थिक वाला बनाया है तो आप उस हिसाब से आप ज़्यादा कम कर लीजिए। तो पानी लगभग टोटल एक गिलास डाल दिया मैंने इसके अंदर। और अब मैं इसमें डाल दूँगी अपने अंडे, जो मैंने अंडे फ्राई करके रखे थे ना, वही अंडे मैं इसमें डाल दूँगी। हैंड टू हैंड अभी ही डाल देना है। और ये है हमारा मेन, मेरा फेवरेट किचन किंग मसाला, मैं इसे ज़रूर डालती हूँ हर सब्जी में, मुझे बहुत पसंद है ये। और यह है कसूरी मेथी, लगभग आधी चम्मच हाथों से क्रश करके आपको डाल देना है इसके अंदर, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा ये। और अब मैं इसे कर दूँगी मिक्स। मसा सॉरी नमक तो मैं पहले ही डाल चुकी हूँ इसके अंदर, आपने देखा था, तो नमक मुझे नहीं डालना है, आपको ज़्यादा कम जैसा लगे आप अपने हिसाब से डाल देना। मैंने तो आधा चम्मच डाला था। और अब मैं इसे ढक कर बिल्कुल धीमे आंच पर पकाऊंगी दस मिनट, बीच बीच में चेक भी करते रहना आप। तो दस मिनट हो चुके हैं। देखिए हमारी anda curry बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो चुकी है। गैस का फ्लेम मैंने बिल्कुल बंद कर दिया है, खोलते ही गैस को, सॉरी ढक्कन को खोलते ही मैंने गैस बंद कर दिया है। ग्रेवी देखिए हमारी कितनी थिक हुई है। अब मैं इसे ठंडा करने के बाद दस मिनट बाद आप देखेंगे ना, सारा तेल देखिए कितना ऊपर आ गया है, कितनी अच्छा कितनी अच्छी लग रही है देखने में, और खुशबू इतनी मज़ेदार आ रही है। देखो मैं आपको प्लेट में देखिए आप कितनी अच्छी लगती है ना प्लेट में डालने के बाद, ऐसा लग रहा है बस झटपट अभी से खा जाएं। बहुत ही टेस्टी बनी थी, वीडियो तो मैंने बाद में अपलोड करी है, बहुत ही यमी बनी थी। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें मेरे तरीके से, आपको बहुत पसंद आएगी। मेरे कहने से एक बार anda curry ज़रूर बनाएं, कोई ताम झाम नहीं है, बहुत ही आसान सी रेसिपी है और सब कुछ है आपके घर पे, ऐसा कुछ नहीं कि प्याज टमाटर धनिया ये सब हर चीज़ अवेलेबल होता है। बहुत ही ईजी है, कोई ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और खाने में मज़ेदार, जो जो खाएगा सचमुच आपकी तारीफ़ किए बिना मानेगा नहीं। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब कर देना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.